रामनगरी अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने वाले श्रद्धालुओं के लिए स्वास्थ्य विभाग की टीम लगाई गई है। स्वास्थ्य उपचार के लिए जगह जगह कैंप लगाए गए हैं। उपचार के लिए स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की टीम भी लगाई गई है। आने वाले श्रद्धालुओं का किसी भी तरह का इलाज किया जा सकेगा। स्वास्थ्य विभाग की टीम डॉक्टरों के साथ अयोध्या में मौजूद है। अयोध्या से शाहिद अलवी की रिपोर्ट।
22 जनवरी को प्रतिष्ठा प्राण प्रतिष्ठा होनी है। इस इस उपलक्ष्य में ठंडी के सीज़न में जो है भीड़ होने की जो है अनुमान ज़्यादा अनुमानित ज़्यादा हुई है और ऐसे में सर्दी, ज़ुकाम, बुखार ऐसे ऐसी बीमारियाँ जल्दी जो है फैल जाती हैं। तो जहाँ जहाँ भीड़ होती है वहाँ वहाँ पे मेडिकल प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनाए गए हैं। ऐसे 16 बूथ बनाए गए हैं पूरे अयोध्या में और उत्तर प्रदेश से 104 डॉक्टरों की जो है तैनाती की गई है, जिसमें से 28 स्पेशलिस्ट डॉक्टर तैनात किए गए हैं।